आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट फाइंड करना नहीं है ओपन इंटरेस्ट का काम, ठीक है। रेजिस्टेंस और सपोर्ट आप प्राइस एक्शन से फाइंड कर लेंगे, लेकिन वो रेजिस्टेंस या सपोर्ट वो टूटेगा या नहीं टूटेगा ये आप ओपन इंटरेस्ट से फाइंड करेंगे, ठीक है।
सबसे ज़्यादा जो ट्रेडर्स हैं ना वो सबसे ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडर्स ही हैं, है ना। तो उनके लिए क्या सबसे इम्पोर्टेंट होता है और कैसे ट्रेड करना है उसके लिए एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट होता है और एक चीज़ का इम्पोर्टेंस होता है ऑप्शन ट्रेडिंग में, वो होता है option chain, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग option chain के बारे में बात करेंगे और वो इम्पोर्टेंट है या नहीं है, या उसके बिना भी हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, या उसके मदद से हम लोग क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं मार्केट को, या उसके मदद से हम लोग देख सकते हैं कि क्या रेजिस्टेंस है क्या सपोर्ट है। तो ये सब कुछ पे आपको इस वीडियो में बात करेंगे। और ये जो वीडियो है ना ये आपका option chain analysis का लास्ट वीडियो होगा, क्योंकि इसके बाद आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए तो फिर शुरू करते हैं।
तो चलिए बात कर लेते हैं। तो आप ओपन इंटरेस्ट चेक करने के लिए ना आप एन एस ई का वेबसाइट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो है ना मैं यूज़ करता हूँ निफ्टी ट्रेडर। इसमें क्या है ना कि थोड़ा सा इजी होता है और इसमें ऑफ काफ़ी सारे जो हैं जो ग्राफ वाइज भी जो डेटा दिखाते हैं वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है यहाँ पे, ठीक है। तो आप भी चेकआउट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पे, इसको बोलते हैं option chain, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना, एक तो स्ट्राइक प्राइस देखते हैं यहाँ पे आप, ठीक है। यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस आप देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये जो स्ट्राइक प्राइस है ना, जो निफ्टी का जो करंट प्राइस चल रहा है, ठीक है, वो जो है यहाँ पे बीच में चलेगा। अगर निफ्टी सत्रह चार सौ पचास और पाँच सौ के बीच में चल रहा है तो वो मिडल में होगा, ठीक है। और इसके ऊपर जो होगा वो सत्रह हज़ार तीन सौ दो सौ, ठीक है, ऐसे रहेगा। और इसके नीचे सत्रह हज़ार छः सौ सात सौ ऐसे होगा, ठीक है। तो ये होता है स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि ओपन इंटरेस्ट क्या होता है। तो ओपन इंटरेस्ट क्या होता है ना कि मान लीजिए कि सत्रह हज़ार चार सौ पे सबसे पहले option chain को ऑप्शन राइटर के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, ऑप्शन बायर्स के नहीं। मान लीजिए कि कोई बायर्स है, उसके पास दस हज़ार पचास हज़ार एक लाख रुपया है, ठीक है, तो वो मार्केट पे उतना इम्पैक्ट नहीं कर सकता। लेकिन जो बड़े प्लेयर्स हैं, ठीक है, जो ऑप्शन सेलिंग करते हैं, उनके पास बहुत बड़ा पैसा है, ठीक है, जो सौ सौ करोड़ दो दो सौ करोड़ में सेलिंग करते हैं, ठीक है, तो उनसे जो है ना मार्केट इम्पैक्ट होता है। तो ये जो डेटा है ना, उनका जो इम्पैक्ट होता है ना, वही यहाँ पे वो डेटा दिखाता है, ठीक है। और यहाँ पे बाइंग भी दिखा सकता है, तो एन एस ई में आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ बाइंग हुआ है कहाँ सेलिंग हुआ है, लेकिन इस वेबसाइट में यही फ़ायदा होता है कि बाइंग आपको पता चलेगा। और जो बाइंग है ना वो भी ऑप्शन सेलर्स ही करते हैं हेजिंग के लिए, वो ऑप्शन बायर्स नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कॉल बाइंग हुआ है यहाँ पे, ठीक है, कॉल बाइंग हुआ है सत्रह हज़ार नौ सौ पचास, तो यहाँ पे तो कोई बाई नहीं करेगा कॉल। यहाँ पे जो है ऑप्शन सेलर्स ही बाई किए हैं हेजिंग करने के लिए, ठीक है। तो इसमें यही डेटा जो है ना वो ईजी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, ठीक है, एक तो बिल्डअप है, ठीक है, एक तो ओ आई है, एक तो चेंज ऑफ ओ आई है, ठीक है। और ये जो एल टी पी है ये होता है लास्ट ट्रेडेड प्राइस, ठीक है। तो ये चेंज दिखाएगा कि कितने, मान लीजिए कि पचास रुपये का जो जो Strike Price था उसका कितना दाम घट गया, कितना बढ़ गया, यहाँ पे भी एल टी पी में वही दिखाएगा। और जो ये डेल्टा है, ये डेल्टा का एक पर्टिकुलर एक डिफरेंट वीडियो बना देंगे, ठीक है। ये थोड़ा थोड़ा सा स्टार्टिंग में कॉम्प्लेक्स आपको लगेगा, तो ये नेक्स्ट वीडियो में अगर डिमांड होगा इसका तो नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में समझा देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि ये जो Strike Price है वो क्यों मैटर करता है। तो मान लीजिए सत्रह हज़ार पाँच सौ है, ठीक है। यहाँ पर निफ्टी देख लेते हैं कितना पे चल रहा है अभी। निफ्टी निफ्टी चल रहा है सत्रह हज़ार पाँच सौ तेरह पे ही चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे वैसे ही सत्रह हज़ार पाँच सौ पे, तो उसका सबसे पास वाला जो Strike Price होगा वो बीच में होगा, ठीक है। तो सत्रह हज़ार पाँच सौ का देखेंगे ओपन इंटरेस्ट कितना है। ओपन इंटरेस्ट है इसका एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ चौंसठ, ठीक है। ये है पुट का ओपन इंटरेस्ट। और सत्रह हज़ार पाँच सौ पे कॉल का ओपन इंटरेस्ट है दो लाख उनतीस हज़ार नौ सौ इकतालीस। तो कॉल पुट का ओपन इंटरेस्ट कहने का मतलब ये हुआ, ठीक है, कि जो सेलर्स हैं ना, जो सेलर्स हैं वो इतना कॉल बेचे हैं, दो लाख उनतीस हज़ार कॉल्स बेचे हैं, ठीक है। और जो बायर्स हैं ना, जो जो और जो सेलर्स हैं वो एक लाख चौबीस हज़ार पुट्स बेचे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा कौन सा बेचे हैं, पुट्स तो एक चौबीस ही हैं और कॉल्स जो है वो दो उनतीस है। तो कॉल्स यहाँ पे ज़्यादा बेच रहे हैं लोग, ठीक है। तो कोई भी बायर अगर कॉल खरीदता है तो मार्केट ऊपर जाता है तो उसको प्रॉफिट होगा, ठीक है। वैसे ही कोई भी सेलर अगर कॉल बेचता है तो अगर मार्केट नीचे जाएगा तो उसको प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ओपन इंटरेस्ट है ना वो कॉल्स का ज़्यादा है, इसका मतलब कि ज़्यादा सेलर्स जो है ना कॉल्स बेच रहे हैं, ठीक है। अब कॉल्स सेलर्स ज़्यादा बेच रहे हैं तो इसमें क्या होगा, निफ्टी में क्या अंतर पड़ेगा कि ये जो निफ्टी होगा ये मूवमेंट नीचे देगा, ये मान के लोग चलते हैं, ठीक है। ये सारे लोग यही बताते हैं आपको, ठीक है। अब इतना तो क्लियर हो गया आपको, नहीं क्लियर होगा तो फिर से आप बैक करके देख लीजिएगा, काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में, लेमन लैंग्वेज में आपको डिस्कस की है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है call writing, call writing, call writing, यहाँ पे लिखा है कि पुट राइटिंग, पुट राइटिंग, और यहाँ पे पुट बाइंग भी हुआ है, ठीक है। तो ये सब आपको डेटा एन एस ई के वेबसाइट में नहीं मिलेगा, ये इसमें थोड़ा ईजी हो जाता। यहाँ पे देख सकते हैं पुट लॉन्ग कवरिंग, यहाँ पे पुट शॉर्ट कवरिंग, ठीक है। तो इसका मतलब बताएंगे आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पे मान लीजिए कि आज मार्केट बंद हो गया, ठीक है। मार्केट बंद होने के बाद कैसे एनालाइज करेंगे, यहाँ पे देखेंगे सत्रह हज़ार छः सौ पे, अभी पाँच सौ पे चल रहा है, तो सत्रह हज़ार छः सौ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे पुट बाइंग हुआ है और इक्यासी हज़ार यहाँ पे पुट्स बेचे गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो कॉल्स जो हैं वो सत्रह हज़ार छः सौ पे तीन लाख अट्ठारह हज़ार बेचे हैं। अब देख लीजिए तीन लाख और इक्यासी हज़ार, ठीक है। पुट बाइंग हुआ ये अभी छोड़िए, अभी सेलिंग के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। तीन लाख तीन लाख और इक्यासी हज़ार, कितना डिफरेंस है। तो जो सबसे ज़्यादा लोग आदमी है ना, तीन लाख आदमी कॉल्स बेचा, मतलब तीन लाख आदमी सोच रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा, ठीक है, वो मार्केट नीचे जाने के चक्कर में है, और जो इक्यासी हज़ार है वो सोच रहा है मार्केट ऊपर जाएगा। तो जहाँ पे ज़्यादा है ना, जैसे मान लीजिए ज़्यादा लोग सोच रहे हैं कि नीचे जाएगा, तो सत्रह हज़ार छः सौ जो है ना वो एक तरह से रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट सत्रह हज़ार छः सौ, ये रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर प्राइस एक्शन आप फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको दिख सकता है कि लास्ट दिन जो है ना यहाँ से ओपन हुआ था मार्केट और यहीं से फिर उसके बाद डब्लू पैटर्न बनाया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं डब्लू पैटर्न बना के, और यहाँ पे ये जो है ये ब्रेक नहीं करके यहाँ से फिर से रेजिस्टेंस लिया था। तो ये एक काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस बन गया था कल ही प्राइस एक्शन से देखे तो। लेकिन आपको ओपन इंटरेस्ट का भी अगर सपोर्ट चाहिए तो ओपन इंटरेस्ट से देख सकते हैं, यहाँ पे सपोर्ट एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, ठीक है। तो ये हो सकता है कि मार्केट जब यहाँ से यहाँ जब जाए यहाँ तक, ठीक, तो यहाँ से एक रिटर्न ले सकता है। लेकिन क्या आप इसी बेसिस पे बस ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। यही आपको बताना था कि इसी बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हैं कि हाँ ये रेजिस्टेंस है तो यहाँ से आके शॉर्ट कर देते हैं। मैक्सिमम यूट्यूबर्स और जितने यूट्यूबर्स वीडियो बना रहे हैं, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स देखे हैं, और ये ओपन मैक्सिमम तो हम स्विंग ट्रेडिंग का वीडियो डालते हैं, लेकिन ये सब क्यों डाल रहे हैं क्योंकि लोग को कंफ्यूजन हो रहा था और पूछ रहे थे, तो इसीलिए वीडियो डालें कि क्लियर हो जाना चाहिए ये जो टॉपिक है, ठीक है। तो ये बताते हैं लोग कि सत्रह हज़ार छः सौ एक रेजिस्टेंस हो गया है, वहाँ पे जब मार्केट जाएगा तो वहाँ से शॉर्ट कर देना। और जो जो लोग उस वीडियो को देखते हैं सुनते हैं ना, वो कंफ्यूज हो जाते हैं। और कंफ्यूज होने के बाद क्या करते हैं कि जैसे ही वो देखते हैं कि सत्रह हज़ार छः सौ पे मार्केट आए, यहाँ से शॉर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। लेकिन उनको ये नहीं पता कि यहाँ जो सत्रह हज़ार छः सौ पे जो तीन लाख लोग हैं ना, तीन लाख लोग हैं, ठीक है, तो तीन लाख तेईस हज़ार, ठीक है, तो अभी इससे ज़्यादा था, तीन तेईस से या ज़्यादा था या कम था शायद, ठीक है। तो ये जो है ना लाइव आपका डेटा चेंज होते रहता है, ठीक है। सत्रह हज़ार छः सौ पे इक्यासी हज़ार था, अभी अस्सी हज़ार हो गया, ठीक है। तो ये लाइव डेटा चेंज होते रहता है, समझ रहे हो। तो लाइव डेटा चेंज होते रहता है। यहाँ पे देखिए अभी पुट बाइंग था, अब पुट राइटिंग आ गया, इसलिए पुट राइटिंग के पर्सपेक्टिव से आपको बताया, ठीक है। तो ये जो है ना लाइव डेटा चेंज होते रहता है। आप रात को देख लिए कि हाँ सत्रह हज़ार छः सौ रेजिस्टेंस है और उसके बाद ट्रेड लेने लगे, लेकिन आपको ना ओपन इंटरेस्ट का जो रियल वैल्यू है ना लाइव मार्केट में ही है, ठीक है। लाइव मार्केट में आप देख के पता कर सकते हैं ना कि ये जो रेजिस्टेंस है, ये जो सपोर्ट है, वो टिकेगा या नहीं टिकेगा। मेन काम आपका यही है, आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट फाइंड करना नहीं है ओपन इंटरेस्ट का काम, ठीक है। रेजिस्टेंस और सपोर्ट आप प्राइस एक्शन से फाइंड कर लेंगे, लेकिन वो रेजिस्टेंस या सपोर्ट वो टूटेगा या नहीं टूटेगा ये आप ओपन इंटरेस्ट से फाइंड करेंगे, ठीक है। तो अगर यहाँ मान लीजिए छः सौ पे चला गया मार्केट, ठीक है, और यहाँ से आप देख रहे हैं कि जो तीन लाख है ना वो तीन लाख से बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है, तीन पचास हो रहा है, तीन साठ हो रहा है, तीन सत्तर हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब हुआ ना कि वो रेजिस्टेंस और स्ट्रांग होते जा रहा है, ठीक है, और उसका टूटने का चांस जो है ना वो बहुत कम हो गया। और यहाँ पे जैसे ही ये छः सौ पे गया और ये क्या हुआ ना कि तीन लाख से दो लाख होने लगा, डेढ़ लाख होने लगा, तो इसका मतलब क्या हुआ ना कि ये जो रेजिस्टेंस है वो स्ट्रांग नहीं है और ये टूट सकता है। तो जैसे ही वो लोग यूट्यूबर्स का वीडियो देख के और यहाँ से शॉर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, और यहाँ से ये जो है जो कॉल राइटिंग हुआ है इसको बोलते हैं कॉल लॉन्ग कवरिंग, इसको इसी को बोलते हैं कि जब भागने लगते हैं लोग ना, जब मान लीजिए तीन लाख लोग अगर सोच रहे हैं कि मार्केट सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे रहेगा और वो गलत होने लगेंगे, तो वो क्या होगा ना कि वहाँ से वो उठ के भागने लगेंगे और वो कहीं और शिफ्ट होने लगेंगे, सत्रह हज़ार छः सौ पे, साढ़े छः सौ पे या सात सौ पे, आठ सौ पे शिफ्ट होने लगेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा ना कि ये जो रेजिस्टेंस होगा वो वीक हो जाएगा और ये टूटने का बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएगा, ठीक है। तो ओपन इंटरेस्ट का एडवांटेज क्या है ये आपको पता चल गया होगा, और कैसे यूज़ करते हैं ये भी आपको पता चल गया होगा, ठीक है। अब अगर यहाँ पर देखें कि चेंज इन ओ आई, ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया कि आप रात में अगर एनालिसिस किए, आप रेजिस्टेंस और सपोर्ट फाइंड कर लिए, अगर जाके आप ट्रेड करने लगे तो ऐसे ओपन इंटरेस्ट काम नहीं करता है। ओपन इंटरेस्ट रेजिस्टेंस सपोर्ट के लिए नहीं है, ओपन इंटरेस्ट इसलिए है, ये दिमाग में ध्यान से रखिएगा कि वो जो रेजिस्टेंस या सपोर्ट है वो कितना देर टिकेगा, ठीक है, वो इसके लिए है, ठीक है, कि आप जाते जाते सत्रह हज़ार छः सौ पे शॉर्ट नहीं करने लगे, आप देख रहे हैं कि हाँ वहाँ पे जो जो लोग हैं वो रह रहे हैं या भाग रहे हैं। अगर भाग रहे हैं तो आपको बाइंग साइड देखना पड़ेगा, क्योंकि वो रेजिस्टेंस वीक है, वो टूट सकता है और वो रैली दे सकता है, ठीक है। वैसे ही अपोजिट में अगर मान लीजिए अस्सी है तो यहाँ से अगर बढ़ने लगेगा अस्सी से तो आप समझ सकते हैं कि हाँ ये जो है सत्रह हज़ार छः सौ वो वीक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पे सत्रह हज़ार चार सौ पाते हैं, ठीक है, तो सत्रह हज़ार चार सौ पे देखते हैं एक लाख चालीस हज़ार पुट राइटिंग हुआ, ठीक है, और यहाँ पे तीस हज़ार कॉल राइटिंग हुआ, तो इसका मतलब पुट में जो लोग हैं वो ज़्यादा हैं। इसका मतलब कि एक लाख चालीस हज़ार लोग सोच रहे हैं ना एक लाख चालीस हज़ार लोग सोच रहे हैं कि हम अगर पुट बेचेंगे तो फ़ायदा में रहेंगे। इसका मतलब ये जो होगा सपोर्ट की तरह वर्क करेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एक चालीस लोग जो है ना वो सोच रहे हैं कि मार्केट पॉजिटिव रहेगा, सत्रह हज़ार चार सौ को तो ऊपर ही रहेगा, क्योंकि आपको बताया ना कि हाँ पुट जो अगर बाई करेंगे तो पुट बाई करेंगे तो पुट अगर नीचे जाएगा तो फ़ायदा होगा, लेकिन अगर पुट बेच रहे हैं तो आप ऊपर का पर्सपेक्टिव आप देख रहे हैं, मतलब ऊपर ऊपर के साइड में हैं आप, ठीक है। तो एक लाख चालीस हज़ार लोग, अभी देखिए एक लाख चालीस हज़ार एक बयालीस हो गया, तो एक बयालीस लोग ना अब मतलब यहाँ पर देखिए बढ़ते जा रहे हैं बढ़ते जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ ना कि जो सत्रह हज़ार चार सौ जो है, सत्रह हज़ार चार सौ यहाँ पे लोग बहुत सोच रहे हैं कि हाँ यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट की तरह ये वर्क कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कितने लोग सोच रहे हैं कि ये टूट जाएगा, तो वो सोच रहे हैं लोग अट्ठाईस हज़ार लोग, फिर भी एक लाख बयालीस हज़ार ज़्यादा हैं लोग। अगर ये घटने लगेगा, मार्केट इसके नीचे आने लगेगा तो ये टूट जाएगा, ठीक है। और अगर मान लीजिए मार्केट नीचे आ रहा है और ये बढ़ते जा रहा है तो ये नहीं टूटेगा, ये यहाँ से रिवर्स कर जाएगा, ठीक है। तो ये option chain का एनालिसिस होता है और ये ऐसे हम लोग फाइंड करते हैं कि वो जो रेजिस्टेंस या सपोर्ट है वो कितना देर टिकेगा और कितना देर हम लोग उस पर ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है, कैसे ट्रेड ले सकते हैं। अब ओ आई चेंज आ गया मान लीजिए, अब मान लीजिए सत्रह हज़ार छः सौ आपको बात की है, सत्रह हज़ार छः सौ आप देख रहे हैं कि ओ आई तो ये है और ओ आई चेंज ये है सोलह हज़ार पाँच सौ और यहाँ पे ओ आई चेंज है एक लाख इकहत्तर हज़ार, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ ना कि यहाँ पे आज के आज में एक लाख इकहत्तर हज़ार लोग आए हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अस्सी से ये कम होते जा रहा है। इसका मतलब यहाँ देखिए सोलह सत्रह हज़ार जो छः सौ है ना, वो लोगों को लग रहा है कि यहाँ काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, क्योंकि यहाँ कॉल्स में लोग बढ़ रहे हैं और पुट्स में लोग घट रहे हैं, तो ये जो है ना काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस वर्क कर सकता है सोलह सत्रह हज़ार छः सौ, ठीक है। और यहाँ पे बढ़ते जा रहे हैं लोग, ओ आई चेंज जितना होगा ना, मान लीजिए ये कल था, ठीक है, ये कल जितना इस पर रेजिस्टेंस होगा, ये आज के आज में इतना लोग बढ़े हैं, तो यहाँ पे लोग ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं बढ़ते जा रहे हैं। ये भी आप फोकस करें कितने लोग बढ़ रहे हैं और यहाँ पे कितने लोग घट रहे हैं या बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये सब देखने से आपको पता लगेगा कि हाँ कोई भी जो ये जो सपोर्ट है या रेजिस्टेंस है वो कितना देर तक टिक सकता है। यहाँ पे एक इकहत्तर बढ़ा, ठीक है, तो इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा देर तक टिकेगा। वैसे ही ये घटते जा रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे फाइनल हो रहा है हाँ ये काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस का वर्क कर सकता है, ठीक है। तो I hope आपको ये सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट्स होगा ना तो कमेंट में पूछिए आप, ठीक है। अगर नहीं समझ में आएगा तो और अच्छे से आपको नए वीडियो में समझा देंगे, ठीक है। लेकिन अगर इस वीडियो से नहीं समझ में आना तो आप बार बार देखिए इस वीडियो को, आपको पक्का समझ में आ जाएगा और आपको कोई और वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। आप अच्छे से देखें तो। और आप प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं मार्केट में, आप प्रेडिक्शन नहीं कर सकते, ये ध्यान रखिएगा। आप मान लीजिए आप सोच रहे हैं option chain लेके आप प्रेडिक्शन कर देंगे, नहीं, जैसे जैसे मूवमेंट हो रहा है मार्केट का ना, आपको वैसे वैसे रिएक्ट करना होता है, आपको प्रेडिक्ट नहीं करना होता, आपको रिएक्ट करना होता है, ठीक है। और इसमें क्या है ना कि आपको जो भी स्ट्राइक प्राइस है उस पर आप देखेंगे कि हाँ क्या क्या मूवमेंट है, आदमी घट रहे हैं या बढ़ रहे हैं, उसके यहाँ हिसाब से आपको रिएक्ट करना है। आपको बैठ नहीं जाना है बायस्ड हो गया कि ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, यहाँ से शॉर्ट करना है, यहाँ से बाई करना है, ठीक है। ये होता है option chain का एनालिसिस। अब अगर मान लीजिए आपको देखना होगा कि इसमें ये एक और मेन एक और बढ़िया फीचर है, यहाँ से देखिए सत्रह हज़ार यहाँ पे देखेंगे छः सौ पे आते हैं, तो ये जब क्लिक करेंगे ना तो यहाँ से एक चार्ट खुलेगा, ठीक है। तो चार्ट पे आप देख सकते हैं कि यहाँ से देख सकते हैं कि सत्रह हज़ार पाँच सौ का सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास छः सौ, मतलब कंपेयर कर सकते हैं कि कैसे कैसे निफ्टा निफ्टी का ये जो है वो ओपन इंटरेस्ट कैसे कैसे बढ़ और घट रहा है, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ से मान लीजिए, ये देखिए सत्रह हज़ार सात सौ वाला जो ओपन इंटरेस्ट है वो धीरे धीरे घट रहा है, ठीक है। सत्रह हज़ार सात सौ वाला धीरे धीरे घट रहा है। आपको डेटा से तो पता नहीं चलेगा ना पूरे दिन का, क्योंकि आप यहाँ पे नंबर देखेंगे, यहाँ पे दो लाख दिखा रहा है, तो आपको क्या पता था कि एक घंटा पहले कितना था, लेकिन यहाँ क्या होगा ना कि आपको डेटा से पता चल जाएगा कि नौ बजे से लेके साढ़े तीन बजे तक कैसे कैसे वो चेंजेस आ रहा है, पहले कितना था अब कितना है। तो आप अच्छे से फाइंड कर पाएंगे कि हाँ सत्रह हज़ार छः सौ पे पहले कम थे और ये देखिए बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो आपको बोले ना कि रेजिस्टेंस का काम करेगा, ये बढ़ते जा रहे हैं इसीलिए। और आप भी ऐसे करके इसके थ्रू आप ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ से जब क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे कॉल वाई, पुट वाई और स्टॉक प्राइस देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्टॉक प्राइस है रेड वाला, स्टॉक प्राइस धीरे धीरे घट रहा है, और जो ब्लू वाला है वो कॉल वाई है, वो धीरे धीरे बढ़ रहा है और पुट वाई घटते जा रहा है, ठीक है। तो आप ये तो सिंपल ग्राफ है, लेकिन इस ग्राफ से आप पता कर सकते हैं कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस आपको ट्रेड करना है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि सुबह से ये बढ़ते जा रहा है तो आप इसमें ट्रेड कर सकते हो क्योंकि रेजिस्टेंस इस पर बढ़ते जा रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए सुबह में आप देखें कितने बजे, नौ पचपन में आप देखें कि बढ़ते जा रहा है, नौ पचपन, उसके बाद दस बजे देखें कि दस बजे से बढ़ रहा है, एकदम फास्ट बढ़ रहा है, दस बाईस में इतना हो गया था। अब मान लीजिए ट्रेड किए दस बाईस में, दस बाईस समथिंग here, यहाँ पे आप ट्रेड ले लिए सत्रह हज़ार छः सौ का, आप मान लीजिए कॉल बेच दिए, आप सेलर हैं तो, या पुट खरीद लिए, ठीक है। तो सत्रह हज़ार छः सौ का यहाँ पे जो सत्रह हज़ार छः सौ का यहाँ पे जो यहाँ पे आप जैसे ही बेचें, ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ते जा रहा था बढ़ते जा रहा था, तो यहाँ पे आप जैसे ही बेचें ना आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो आप कुछ देर वेट कर सकते हैं मार्केट में और ये देख सकते हैं ना कि किसका ओपन इंटरेस्ट चेंज आ रहा है और किधर आ रहा है, और उसके हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं शार्प चेंज आ रहा है यहाँ पे, तो इस स्ट्राइक प्राइस का आप ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सत्रह चार सौ का अगर आप देखें, ठीक है, तो सत्रह चार सौ पर आप देखेंगे जब, तो ये सत्रह हज़ार पाँच सौ का जो ओपन इंटरेस्ट है ये भी बढ़ते जा रहा है, तो इस स्ट्राइक प्राइस का भी आप ले सकते थे पुट। और अगर हम यहाँ पर देखिए सत्रह हज़ार पाँच सौ का ये कॉल अगर हम देखेंगे अगर, ठीक है, सॉरी पुट देखेंगे अगर, वो तो कॉल था, तो यहाँ पर देखेंगे येलो वाला है सत्रह हज़ार छः सौ, ये है पुट। ये पुट एक्यूरेट दस नौ से घटने लगा था, आपको डबल कंफर्मेशन मिल गया कि हमको जो है वो पुट साइड जाना है, ठीक है। यहाँ से ये पुट सेलिंग, पुट का जो सेलर्स है वो घटते जा रहे हैं, ठीक है, और इसका मतलब कि मार्केट ऊपर जाएगा, ये प्रोबेबिलिटी कम हो गया है। और जो वहाँ पे देखें कि सत्रह हज़ार छः सौ को जो कॉल राइटर्स थे वो बढ़ते जा रहे हैं, इसका मतलब मार्केट नीचे का जाने का प्रोबेबिलिटी बढ़ते जा रहा है, ठीक। तो आप इससे डायरेक्ट आप इससे आप ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ से सत्रह हज़ार छः सौ का आप पुट खरीदें, यहाँ कॉल बेचें और यहाँ से अच्छा प्रॉफिट आप कर सकते हैं, ठीक है। आपको पेशेंस रखना पड़ेगा बस। तो ये हो गया आपका option chain का एनालिसिस। ये ग्राफ्स है, ठीक है, आप आइए वेबसाइट पे, यहाँ पे चेक कीजिए, ये जितने सारे ग्राफ्स है उसको एनालाइज कीजिए, ठीक है, और इसको आप एक बार ट्राई करके देखिए और ट्रेड लेके देखिए, ठीक है, तो छोटे क्वांटिटी में, और अच्छे से पहले समझ जाइएगा उसके बाद ही, ठीक है। और ये एक्यूरेट होता है option chain का एनालिसिस। I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा, बहुत समझ में आया होगा, ठीक है। और अगर ऐसे ही वीडियोस आप चाहते हैं, अगर मान लीजिए आप ऑप्शन आप में आपको दिक्कत आ रहा है, ठीक है, और चाहते हैं कि वीडियोस बनाएं, ठीक है, ऐसे ही कॉन्सेप्ट वाइज आपको क्लियर करें, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट, क्योंकि बाहर काफ़ी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं कि रेजिस्टेंस हो जाएगा वहाँ से शॉर्ट कर देना, सपोर्ट है वहाँ से ख़रीद लेना, लेकिन वो चेंज होते रहता है। आपको ओपन इंटरेस्ट के लाइव डेटा से आपको पता चलेगा कि हाँ हमको बेचना है या ख़रीदना है, ठीक है। तो ये होता है एनालिसिस, और I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.